बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam u alaikum. Welcome to the MLT Education point. आज का हमारा टॉपिक है गोल्जी बॉडीज़। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने सेल के ऑर्गेनेल्स को डिस्कस किया था, जिसमें हम लोगों ने nucleus को देखा था, cytoplasm, endoplasmic reticulum and mitochondria को डिटेल से डिस्कस किया था। आज हम सेल के एक अनदर इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल को डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि है Golgi bodies. So Golgi bodies जो है वो एक membrane bound organelle है जो कि सेल के साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है। अब इस गोल्जी बॉडी को हम गोल्जी कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, Golgi Apparatus भी कहते हैं, या फिर सिंपली इसको गोल्जी भी कहते हैं। ये जो सेल का एक ऑर्गेनेल है ये यूकैरियोटिक सेल्स में पाया जाता है, जैसे प्लांट्स हो गए, एनिमल्स हो गए। सो गोल्जी बॉडी क्या है? The Golgi body is also known as the Golgi complex or Golgi apparatus or simply the Golgi is an organelle found in all eukaryotic cells, plants as well as animal. And it is the membrane bound organelle that is present in the cytosol of the cell. अब इसको डिस्कवर किसने किया था? सो गोल्जी बॉडीज को फर्स्ट डिस्कवर्ड किया था Camillo Golgi ने इन 1898। Clear? So Golgi bodies was discovered in 1898 by Italian physician Camillo Golgi. That's why these are called as Golgi bodies. अब अगर हम इसके स्ट्रक्चर को देखें तो स्ट्रक्चर में फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर अगर आप देखें तो आपको ये फोल्ड्स से दिखाई दे रहे हैं। इस फोल्ड्स को हम क्या बोलते हैं? Cisternae. So Golgi is made of 5 to 8 folds called cisternae. ये जो फोल्ड्स आपको दिखाई दे रहे हैं इनको हम क्या बोलते हैं? Cisternae. और ये जो cisternae होते हैं ये एक दूसरे के पैरेलल अरेंज होते हैं। पैरेलल क्या मतलब कि ये एक फोल्ड दूसरे फोल्ड के सामने प्रेजेंट है, तो एक दूसरे के सामने प्रेजेंट होते हैं। So cisternaes are arrange parallel to each other. अब ये जो cisternae है ये एक तो ये पैरेलल प्रेजेंट है, दूसरा ये एक दूसरे के ऊपर आपको दिखाई दे रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर ये प्रेजेंट है, यानी कि ये एक बंडल बना रही हैं। तो ये जो cisternae है ये स्टैक्स में प्रेजेंट होती हैं, यानी बंडल में प्रेजेंट होती हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Cisterns. If, if the cisternae arrange in stacks then it is called cistern. Clear? अब इस cisternae के अलावा आपको यहाँ पे Golgi Apparatus के दो फेस दिखाई दे रहे हैं। One is the cis face and the other one is the trans face. So cis face क्या है? जो कि nucleus के टुवर्ड्स होगा, यानी nucleus के सामने जो होगा वो कौन सा होगा? Cis face. और जो कि plasma membrane की तरफ होगा वो कौन सा होगा? Trans face. So cis face and trans face आपको इसमें दिखाई दे रहे हैं। देन आपको एक ल्यूमन दिखाई दे रहा है, यानी cisternae के अंदर जो स्पेस होती है वो ल्यूमन है।
देन आपको इनकमिंग ट्रांसपोर्ट वेजिकल दिखाई दे रहे हैं, यानी जो आ रहे हैं वेजिकल, और एक सिक्रीटरी वेजिकल जब ये आउटसाइड, जब बाहर निकलते हैं वो आपको दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट आपको ये जो Golgi Apparatus है, इसको अब इसके सब स्ट्रक्चर्स को हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि गोल्जी बॉडी क्या है, Golgi Apparatus क्या है और गोल्जी कॉम्प्लेक्स क्या है। सो इस डायग्राम से इसको क्लियर करने की कोशिश करते हैं। अगर एक सिंगल cisternae सैक है, क्या मतलब कि एक सिंगल फोल्ड है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? गोल्जी बॉडी, यानी single cisternae sac is called Golgi body. अब Golgi Apparatus क्या है? Stack of cisternae sacs is called Golgi apparatus. यानी कि अगर ये जो cisternae, ये जो सैक्स हैं, ये फोल्ड हैं, अगर ये बंडल में प्रेजेंट है, यानी कि स्टैक्स में प्रेजेंट हैं, देन हम इसको क्या बोलेंगे? Golgi apparatus. Stack of cisternae sacs is called Golgi apparatus. Now Golgi complex क्या है? यानी अगर ये जो cisternae के स्टैक्स हैं उसके साथ अगर वेसिकल अटैच हैं, देन हम उसको क्या बोलते हैं? Golgi complex. Stack of cisternae sacs with associated vesicles is called Golgi complex. I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा कि गोल्जी बॉडी क्या है, Golgi Apparatus क्या है एंड गोल्जी कॉम्प्लेक्स क्या है। अब अगर आप देखें cisternae, तो cisternae क्या है कि गोल्जी जो होती है वो 5 टू 8 मेम्ब्रेनस सैक्स या फोल्ड से मिलकर बनती है, जिसे हम cisternae बोलते हैं। ये cisternae एक दूसरे के पैरेलल अरेंज होते हैं, एक दूसरे के सामने अरेंज होते हैं, और अगर ये cisternae एक दूसरे के ऊपर अरेंज हैं, एक बंडल बना रहे हैं, यानी कि स्टैक बना रहे हैं, देन हम इसको क्या बोलेंगे? Cisterns. नेक्स्ट है कि जो गोल्जी है इसके दो फेज होते हैं, एक होता है Cis face और एक होता है trans face. सो पहले देखते हैं कि Cis face क्या है, जो कि टुवर्ड्स दी nucleus प्रेजेंट होता है। nucleus की तरफ जो फेस होता है उसे हम क्या बोलते हैं? Cis face. Cis face को forming face भी बोलते हैं या फिर आउटर फेस भी बोलते हैं। ये कॉन्वेक्स सा फेस होता है टुवर्ड्स दी nucleus. तो nucleus की तरफ जो फेस होगा उसे हम क्या बोलेंगे? Cis face और forming face. Another is trans face. So trans face क्या है, जो कि trans face को maturing फेज भी बोलते हैं या फिर इनर फेज भी बोलते हैं। ये टुवर्ड्स plasma membrane होता है, यानी plasma membrane की तरफ गोल्जी बॉडी का जो फेस होगा उसे हम क्या बोलेंगे? trans face और maturing face towards the plasma membrane.
अब देखते हैं कि गोल्जी बॉडीज के फंक्शंस क्या हैं, ये क्या फंक्शन जो है परफॉर्म करता है। सो फर्स्ट फंक्शन इसका क्या है, store modified packages the product. ये क्या करता है कि ये स्टोर करता है, मॉडिफाइड करता है और पैकेज करता है प्रोडक्ट को। यानी nucleus से जो भी चीज़ें सिंथेसाइज होकर आती हैं, आइदर वो protein है, जो भी चीज़ें हैं वो vacuole फॉर्म में आएंगी, वेसिकल की फॉर्म में आएंगी, तो वो first of all Golgi body के कौन से पार्ट में इंटर होंगी, Cis face के ज़रिए इंटर होंगी। Cis face से वो इंटर होंगी cisternae में और वहाँ पर जाकर उसकी वो स्टोर होंगी या मॉडिफाइड होंगी और वो पैकेजिंग का प्रोसेस होगा। Then trans face से वो अगेन वेसिकल की फॉर्म में वो कहाँ पर एग्जिट हो जाएंगी, plasma membrane के अंदर, और जहाँ पर सेल में रिक्वायर है then वहाँ पे वो ट्रांसपोर्ट हो जाएंगी। तो एक फंक्शन इसका क्या है, store, modified and packages the product. So it is concerned with the cell secretion. Second function इसका क्या है, involved in modification of molecule. ये क्या करता है, molecules की modification करता है और इसकी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट modification है वो है addition of carbohydrates into protein and lipids, कि ये carbohydrates की एडिशन करता है in lipids and protein. For example अगर carbohydrates को protein में ऐड किया जाए तो ग्लाइकोप्रोटीन, अगर carbohydrates को लिपिड में ऐड किया जाए तो ग्लाइकोलिपिड्स। तो सिंपली ये क्या करता है, ग्लाइकोसाइलेशन करता है, यानी कार्बोहाइड्रेट की एडिशन करता है। इसके अलावा ये क्या करता है, लाइसोसोम की फॉर्मेशन करता है, लाइसोसोम की फॉर्मेशन में इन्वॉल्व होता है। माइटो, सॉरी, गोल्जी बॉडीज जो है वो simple sugar को complex sugar में भी कन्वर्ट करता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इसका फंक्शन है वो क्या है, store, modified, packages the product. यानी इसको और सिंपल अगर हम समझें तो राइबोसोम है, वो protein को सिंथेसाइज करेंगे, वो protein जाती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से वो ट्रांसपोर्ट वेसिकल के जरिए Golgi Apparatus में चली गई। अब Golgi Apparatus में जाकर उसके साथ क्या होगा कि वो पैक्ड होगी इनसाइड दी मेम्ब्रेन, ठीक है, या उसके अंदर modification आएंगी, उस protein या lipids जो भी है उसके अंदर modification आएंगी। कैसे, बाय एडिंग carbohydrates, और carbohydrates की एडिशन से वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, ग्लाइकोप्रोटीन या फिर ग्लाइकोलिपिड्स में, एंड then फिर वो बाहर जाएगी थ्रू गोल्जी वेसिकल, और गोल्जी वेसिकल के जरिए या तो फिर वो लाइसोसोम की फॉर्मेशन हो जाएगी या फिर एक्सक्रीटरी ग्रेन्यूल्स की फॉर्मेशन हो जाएगी। सो होप आपको गोल्जी बॉडीज के बारे में कोई क्वेश्चन नहीं होगा। So students, if you understood this video, please like, share and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching.